बिहार के ज़िला बेगूसराय थाना क्षेत्र नवकोटी ग्राम डुमरिया की रहने वाली नीलम यादव उम्र 25 वर्ष है। पति का नाम रंजेश, वह उनके दो बच्चे हैं। नीलम यादव अपनी रील्स को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना व सब्सक्राइबर बढ़ाना चाहती हैं, ताकि उनके परिवार में जो गरीबी से गुजर रहा है, उसे थोड़ी निजात मिल सके। आने वाले समय में सोशल मीडिया पर अपना एक नाम और अपनी पहचान बनाना चाहती हैं, ताकि वह अपने घर परिवार की ज़िम्मेदारी उठा सकें। वहीं मीडिया से बात करते हुए नीलम यादव ने बताया कि हाल ही में उन्होंने फ़ेसबुक और इंस्टाग्राम पर अपना जो अकाउंट बनाया हुआ है, यूट्यूब पर भी अकाउंट जल्द बनाएँगी, ताकि परिवार की ज़िम्मेदारी उठा सकें। वहीं मीडिया से बात करते हुए नीलम ने बताया कि हाल ही में उन्होंने फ़ेसबुक पर अपना जो अकाउंट बनाया है, नीलम देवी के नाम से है। नीलम ने बताया कि वह अपने राज्य और अपने गाँव और अपनी तहसील और अपने क्षेत्र का नाम रोशन करना चाहती हैं, जो अपने फ़ेसबुक और इंस्टाग्राम वीडियो से देश के हजारों लोगों के दिलों पर राज करती हैं, जिसके कोई भी रील आते ही हिट हो जाता है। वहीं नीलम के फैंस भी उनके इंस्टाग्राम शॉर्ट्स रील का बेसब्री से इंतजार करते हैं। इसके साथ नीलम सोशल मीडिया क्वीन भी कही जाती हैं। सोशल मीडिया पर उनकी सक्रियता देखते ही बनती है। वे अक्सर अपने नए पोस्ट फैंस के साथ साझा करती हैं। ऐसे में नीलम ने एक और खुशखबरी को अपने चाहने वालों के साथ शेयर किया है। दरअसल बिहार के बेगूसराय की पहली ऐसी युवती हैं जिन्हें ज़्यादा लोग पसंद करते हैं। वहीं नीलम ज़्यादा फॉलोअर्स के साथ यूट्यूब शॉर्ट रील इंडस्ट्री की उभरती हुई सेलिब्रिटी बनना चाहती हैं। नीलम 16,000 फॉलोअर्स के साथ आती हैं। नीलम ने बताया कि वह एक बहुत ही छोटे गरीब परिवार से ताल्लुक रखती हैं। वह सोशल मीडिया, इंस्टाग्राम व फेसबुक पर एक नया इतिहास लिखना चाहती हैं और अपने ज़्यादा से ज़्यादा फॉलोअर्स बढ़ाना चाहती हैं। इसके लिए नीलम यादव ने अपने चाहने वालों को कहा है कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करें। और नीलम ने एक वीडियो अपने फेसबुक अकाउंट पर शेयर किया है, जिसमें वे रील्स में अपने चाहने वालों को मंत्रमुग्ध कर रही हैं।